नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory ADDA स्वागत है। कैसे हो आप सभी? आप सभी की तैयारी कैसे चल रही है? असिस्टेंट लोको पायलट बनने की तैयारी में आप सभी को थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है और थोड़ी सावधानी बरतने की जरूरत है। जो काम मैंने किया, अगर आप काम वही करोगे तो डेफिनेटली कहता हूं कि आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। वैकेंसी कम है मगर उम्मीद है हमारी कि हम इसमें भी सिलेक्शन ले सकते हैं। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। अगर Instagram चलता तो Instagram पे मुझे फॉलो भी कर सकते हो, सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। अब बात ये आती है कि असिस्टेंट लोको पायलट जो मेरा सिलेक्शन हुआ था वो 2018 वाली भर्ती में हुआ था। अगर अभी सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें, सिलेक्शन प्रोसेस में कोई बदलाव नहीं हुआ है। अभी भी आप सभी के वही सीबीटी 1, सीबीटी 2, जिसमें आप सभी का दो पेपर होगा, एक टेक्निकल वाला पेपर होगा, उसके साथ आप सभी का सीबीएटी जिसको हम साइको कहते हैं, ठीक है, साइको, उसके बाद आप सभी का वही डीवी और मेडिकल, यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस में कोई बदलाव नहीं आया है। अब देखिए मेरे कुछ रूल्स थे कि कैसे मैं असिस्टेंट लोको पायलट बना, मेरे तरीके क्या थे पढ़ने के, वो सारी चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि मैंने जो तैयारी की थी असिस्टेंट लोको पायलट के लिए वो सेल्फ स्टडी की थी। सेल्फ स्टडी करने का मतलब है कि मैंने कहीं पर भी स्पेशल किसी का कोर्स नहीं लिया था, स्पेशल कोचिंग नहीं की थी असिस्टेंट लोको पायलट के लिए, ठीक है। उससे पहले मैंने कुछ अपने बेसिक कॉन्सेप्ट जो थे वो क्लियर कर लिए थे ऑफलाइन कोचिंग से। ये मैं झूठ नहीं बोलूंगा कि मैंने बिना पढ़ाई के बिना पढ़ाई के कोई सिलेक्शन नहीं ले सकता, पढ़ना पड़ता है। मगर मैंने किसी स्पेशल कोई कोर्स नहीं लिया कि मैं इसका कोर्स ही लूंगा तो मेरा सिलेक्शन होगा, नहीं, वो मैंने अपने बलबूते किया था। अब देखिए कुछ मेरी जो थी, कुछ मेरे अंदर कुछ स्ट्रॉन्ग पॉइंट थे, कुछ वीक पॉइंट थे। कुछ वीक पॉइंट पहले क्या थे कि मैंने पहले सीबीटी 1 को जो था ना बहुत हल्के में ले लिया था, बहुत हल्के में ले लिया था। मैं सोच रहा था सीबीटी 1 ऐसे ही हो जाएगा, मगर मैं बता दूं मोस्ट ऑफ द जो स्टूडेंट थे वो सीबीटी 1 से ही बाहर हो गए थे, सीबीटी 1 से ही बाहर। क्योंकि अभी आप देखोगे कोई वैकेंसी अगर आप देखोगे तो 5696 है और वैकेंसी बढ़ने वाली नहीं है। वो डेफिनेटली पता है कि वैकेंसी बिल्कुल नहीं बढ़ने वाली, एक सीट भी नहीं बढ़ने वाली, तो वैकेंसी बढ़ने वाली नहीं है। तो सीबीटी 1 पे जो कंपटीशन होगा, मुझे लगता है कि सीबीटी 2 जो सीबीटी 2 है उस पे कंपटीशन उतना ज्यादा नहीं रहने वाला जितना सीबीटी 1 पे कंपटीशन रहने वाला है, क्योंकि यहीं पर बहुत सारे इनिशियल बच्चे जो हैं वो बाहर हो जाने वाले। तो सबसे पहले आप सभी को जो फोकस करना है, आप सभी को मैं कहता हूं आप सभी फोकस करो अपने सीबीटी 1 को। अभी आप सीबीटी 2 और टेक्निकल पार्ट को उतना ज्यादा आप उतना ज्यादा मत दो, क्योंकि अगर आपका सीबीटी 1 ही नहीं निकलेगा तो आप टेक्निकल पार्ट तक पहुंचोगे कैसे? सिंपल सी बात है ना, टेक्निकल पार्ट तक पहुंचोगे कैसे? अगर आप देखोगे सीबीटी 1 से लेकर सीबीटी 2 के बीच में आप सभी को कम से कम 2 महीने का समय मिल जाएगा कि जिसमें आप सभी अपनी तैयारी कर सकते हो, और इन 2 महीनों के बीच में आप सभी को साइको भी कंप्लीट करना है। देखिए टेक्निकल पार्ट जो है वो आप सभी का क्या होने वाला है, जैसे कि अगर आप बीटेक होल्डर हो तो आपका बीटेक लेवल का, अगर आप आईटीआई हो तो आईटीआई लेवल का, जो ट्रेड है वो ट्रेड के हिसाब से आप सभी का होगा। जैसे मेरा ट्रेड था मोटर मैकेनिक। अब ये मेरे अंदर स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये था, आप समझिएगा, मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये था कि मैंने जो आईटीआई की थी वो की थी आप सभी की गवर्नमेंट से की थी, ठीक है, गवर्नमेंट से की थी। और मैंने जो मैं, हमारे जो टीचर साहब थे, वो टीचर साहब ने हमने बहुत अच्छे से पढ़ाया था, यानी कि टेक्निकल के सारे इंस्ट्रूमेंट हो गया, इंजीनियरिंग ड्राइंग हो गया, वो सब हमने बहुत अच्छे से पढ़ी थी। तो हमारा जो टेक्निकल पोर्शन था वो क्या है, पहले से ही काफी ज्यादा मजबूत था, तो हमें टेक्निकल पोर्शन में ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती। मगर अगर आपको टेक्निकल पोर्शन अच्छा नहीं है तो आपको अभी से थोड़ा थोड़ा समय देना, ऐसा नहीं है कि रेगुलर आप समय दो, थोड़ा थोड़ा समय दो और दो दिन पे सर्किल बना लो कि आज इतने इतने दिन में मुझे कंप्लीट करना है तो तब तक एग्जाम तक मैं कंप्लीट कर लूंगा। मगर अगर अभी से आप डेडिकेटेड हो जाओगे टेक्निकल के लिए तो आप सीबीटी वन में कहीं ना कहीं वीक पड़ जाओगे। तो सबसे पहले अपने सीबीटी वन को जो इनिशियल स्टेज है उसको करो। अब सीबीटी वन का जो सिलेबस है उस सिलेबस को आप पूरा कंप्लीट करो, सिलेबस पे आप पूरा ध्यान दो। अगर आप जरा सा भी भटकोगे तो बिल्कुल आप परेशान हो जाओगे। और मेन बात आप सभी से बोलूंगा कि भाई उन लोगों से बचना जरूर कि जिनको एएलपी के बारे में उतनी जानकारी नहीं है, एएलपी के बारे में उतनी जानकारी नहीं है। जैसे कि बहुत सारे लोग हैं जो आप सभी को पर डे वीडियो बनाते रहेंगे, पर डे पर डे इस बात वीडियो बनाते रहेंगे कि पर डे वीडियो बनानी है ताकि हम वो अपना कोर्स सेल कर सके। तो ऐसे लोगों से दूर रहना जो अपना केवल कोर्स सेल करने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। मैंने बिना किसी कोई मतलब कि कोई ऐसा नहीं है कि एएलपी के लिए आपको बहुत स्पेशल कोचिंग करने की जरूरत है, बस एक आप सभी को टेक्निकल पोर्शन है, अगर आपने टेक्निकल पोर्शन नहीं पढ़ रखा है तो वहां के लिए आपको करना पड़ेगा, आपको उसके लिए करना पड़ेगा। मगर मुझे नहीं लगता कि सीबीटी वन और सीबीटी टू के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हो कहीं से, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, किसी और एग्जामिनेशन से, पुलिस की तैयारी कर रहे हो, तो मुझे नहीं लगता कि उतने ज्यादा आप सभी को किसी कोर्स से जुड़ने की जरूरत है। आप सेल्फ स्टडी से भी कर सकते हो, वही रिवीजन वगैरह करना है, उसके अलावा कुछ नहीं। साइंस पोर्शन है, बहुत ज्यादा हार्ड साइंस पोर्शन नहीं रहता। अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी भी तैयारी करो तो जीएस वगैरह पढ़ते हो तो उसमें साइंस वगैरह तो आप पढ़ते ही हो, तो साइंस के लिए आप कर सकते हो। मगर मैं कहता हूं कि पूरा पूरा कॉम्पैक्ट बैच लेना आप सभी के लिए बहुत बड़ी गलती हो जाएगी। मैं किसी के बैच का विरोध नहीं कर रहा हूं, मगर मैं आपको एक स्ट्रेटजी बता रहा हूं कि कम समय में आप बढ़िया से कैसे तैयारी कर सकते हो। अगर आप पूरा प्रॉपर बैच लेते हो, मुझे नहीं लगता कि आप पूरे बैच की पूरी पूरी क्लास ले पाओगे। मैं कहता हूं कि आप किसी का इंडिविजुअल बैच लो। इंडिविजुअल बैच क्या है, जैसे किसी का साइंस का बैच लो, जैसे अगर मान लो साइंस नहीं आती तो आप साइंस का बैच ले लो किसी का, किसी का अगर मान लीजिए टेक्निकल का है तो किसी का टेक्निकल का लेकर आप कर सकते हो, ठीक है। मैं बैच लेने से मना नहीं कर रहा, मगर मैं बोल रहा हूं कि जो बंडल वाला पैकेज है ना, उस बंडल वाले पैकेज से आप बचना, क्योंकि बंडल वाले पैकेज में आप सभी को बहुत सारी चीजें अच्छे से नहीं मिलने वाली है, ठीक है। मैं कह रहा हूं साफ साफ आप सभी से। तो आप सभी इंडिविजुअल बैच के पीछे, अगर आपकी मैथ कमजोर है तो मैथ का किसी का बैच ले लो आप सभी, साइंस है साइंस का किसी का ले लो। थोड़ा पैसे ज्यादा लग सकते हैं, मुझे लगता है कि पैसे यहाँ पर ज्यादा लग जाएंगे, मगर आपको क्वालिटी अच्छी मिलेगी, क्योंकि इस बार कॉम्पिटिशन जो है भाई बहुत ज्यादा है, पांच हजार छह सौ छियानवे सीट पे हर एक आरआरबी में सीट कम है, तो आप सभी को यहाँ मेहनत करने की जरूरत है। अब मैं कैसे बना था, मैं ऐसे ही बना था, हमारे समय में देखो मेन बात है कि हमारे समय में सीट भी ज़्यादा थी, आप ये भी समझना कि हमारे समय में सीट भी ज़्यादा थी, मगर पढ़ना तो पड़ता ही है ना भाई, सीट ज़्यादा चाहे सीट कम हो, कंपटीशन उसी हिसाब से होता है ना, पढ़ना तो पड़ता ही है। अब यहाँ पर कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया कि बच्चे अब जान ही रहे हो कितने ज़्यादा बच्चे यहाँ पर निकल के आएंगे। तो आपको इस तरह से मेंटेलिटी बना के रखनी है कि अपने स्ट्रांग पॉइंट अपने वीक पॉइंट को देखना पड़ेगा आपको कि कहाँ पर आप लैक कर रहे हो, कहाँ पर आपकी कमी रह जा रही है, उस पॉइंट को देखना पड़ेगा आप सभी को। आपको हमेशा होश में रहना पड़ेगा। ये जो मार्केट में जो रैकेट्स चल रहे हैं कि बैच बेचने वाला हमारे बैच से जो हमारे, इससे देखो अगर आप देखोगे सीट बढ़ने के ऊपर, देखो अब सीट पे कोई कोई कुछ नहीं बोल रहा, कोई कुछ भी नहीं बोला कि सीट बढ़ने के ऊपर बात की जाए, कोई नहीं बोला भाई पांच हजार छह सौ छियानवे इसी में कोर्स बेचो, कोर्स बेचो, कोर्स बेचो। आपको अपने हिसाब से समझना पड़ेगा। अगर आप चाहते हो सेल्फ स्टडी से तो आप सेल्फ स्टडी से भी सिलेक्शन ले सकते हो, ठीक है, ले सकते हो, मगर आपको ये देखना पड़ेगा कि मेरे भाई कि आप कहां पर लैक कर रहे हो। जहां पर आप बिल्कुल नील बटे सन्नाटा हो तो वहां पर आपको किसी की मदद लेने की जरूरत पड़ेगी, किसी ना किसी अच्छे टीचर की मदद लेने की जरूरत पड़ेगी। तो आप सभी को इस तरह से अगर करते हो तो मुझे लगता है कि आपका समय भी बचेगा, आपको अच्छा कंटेंट भी देखने को मिल जाएगा और तैयारी भी अच्छी हो जाएगी। अगर आप बंडल बैच लेके चलते हो तो बंडल बैच में आपको बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से पढ़ाई करो। मैं कहता हूं साइंस के लिए अगर आप हाई स्कूल और इंटर को अगर हल्का सा फॉलो करते हो, इंटर भी बहुत ज्यादा हार्ड पोर्शन चल जाएगा, अगर आप हाई स्कूल को भी बहुत अच्छे से फॉलो करते हो, अगर लूसेंट को भी अच्छे से फॉलो करते हो, तो आप सभी की बहुत अच्छी खासी मैथ कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। मैं कहता हूँ साइंस भी कंप्लीट हो जाएगी आप सभी की। तो यहां से ऐसे करना है, मतलब कि देखिए अगर किसी ने पहली बार कोचिंग कोचिंग की ही नहीं है तो भाई उसको तो करना पड़ेगा, उसको तो करना पड़ेगा डेफिनेटली, किसी ना किसी तरीके से करना पड़ेगा। अगर जो पहले से कोचिंग कर रखा है तो उसके लिए बात अलग है, ठीक है। तो अगर आपको एलपी बन, बनना है तो मेरे भाई इस बार जान लगानी पड़ेगी, आपको जान लगानी पड़ेगी। अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई भी डाउट है, सर तैयारी कैसे, सीबीटी वन की तैयारी कैसे करें, सीबीटी टू की तैयारी कैसे करें, तो उस पर मैं अलग अलग से वीडियो बना दूंगा कि सीबीटी वन के लिए हम फोकस कैसे करें, केवल सीबीटी वन के लिए। अगर आपको खुद दिख रहा होगा कि सीबीटी वन पे अगर हम सिलेक्शन नहीं लेंगे तो सीबीटी टू तक हम पहुंचेंगे नहीं, फिर साइको, और साइको की भी जिम्मेदारी मैं आप सभी से ले रहा हूं कि साइको मैंने बिना किसी कोचिंग क्लासेस के, बिना किसी कोचिंग क्लासेस के मैंने सिलेक्शन लिया। अब मैं साइको के लिए मैं डेफिनेटली कह रहा हूं कि मैं, आप मेरा कहीं भी नाम नहीं देख सकते कि मैंने कहीं से क्लासेस ली हूं, मगर सिलेक्शन मेरा पूरा हुआ। तो आपको भी अगर सिलेक्शन लेना है तो मेहनत करने की जरूरत पड़ेगी, आपको हर एक चीज मैं टाइम टू टाइम बताता रहूंगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को एक लाइक कर देना ताकि मुझे अच्छा लगे कि आप मुझे पसंद कर रहे हो। बाकी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि एलपी में आपको बहुत सारी वीडियोस में प्रोवाइड करने वाला हूँ। चलिए फिर अभी के लिए चलता, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.